सोलन में HRTC की बसे नियम अनुसार खाना खाने के लिए सड़क किमारे बने धाबों पर खड़ी नहीं कीचा सकती है चालकों को ये आदेश दिये गए थे कि वैक येवल प्रियाटन विभाग के होटलों पर ही खड़े हो सकते हैं नियम इसले बनाए गए थे ताकि प्रियाटन विभाग के होटल भी लाप कमा सके और ग्रहकों को भी खाने के लिए उच्छत दामों में अच्छा खाना मिल सके और उनके साथ खाने के नाम पर लूट खसूट ना हो सकत नियमों के होने के बावजूद भी आज भी HRTC के चालक और परी चालक नियमों को ठेंगा दिखाते हुए अपनी बसों को ना जाने किस लालश में लीजे धाबों पर ही खड़ी कर रही हैं आज भी सोलन के सन्वारा के धाबे पर बसे रुकी होती है और जब चालक से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने जो जवाब दिया उसे सुनकर आप भी हैरान रहे जाएंगे उनका कहना था कि वै उच अधिकारियों के आदेशों पर ही इन धाबों पर रुक रहे हैं चालकों ने खुलासा किया है कि प्रेटन विभाग के होटलों में अच्छा खाना नहीं मिलता है इसलिए उन्हें मचपूरन नेजी धाबों पर रुकना पड़ता है अगर प्रेटन विभाग के होटलों में अच्छा खाना मिलेगा तो वै नेजी धाबों का रुक क्यों करेंगे उन्होंने ये भी कहा कि प्रेटन विभाग के होटलों में प्राफ्ट स्टाफ नहीं है वे केवल तीन या चार लोगों को एक समय पर खाना खिला सकते हैं उन्होंने ये भी कहा कि वे उच अधिकारियों के आदेशों पर ही इस नीजे धाबे पर रुके हैं पहले बिल्कुल बंद किया था तो नी रुकते थे हैं कोई टौल जाने बड़ा भी आ है को खाना खाना कोई तो रिटम में आड़की है कि वैसे बोला है बॉसी नहीं रूचों कि दूच अब एक जगा तो खाना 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 कोई टौलेट अब कोई जाहें पर आणई बादा है कि एक जगा तो कहीं तो रुकना पड़ना है वैसे उत्राइज तो टूरिजन के जो डिपार्टमेंट से हैं तूरिजन में रुखते थे वहाँ भी खान अब गएरा नहीं मिलता है पहले थाब नीचे बंद कर दी हुना दो-चार आदमी गए एक-दो आदमी खास के थे बाकी मुश्कल होते है है सवारियों मों दिक्कत आती है हाँ सवारियों मों दिक्कत आती है